हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं अपामार्गतण्डुलीयाध्याय के अंतर्गत जो फिफ्थ पॉइंट है, अर्थात अनुवासन द्रव्य और उसके मुख्य प्रयोग के बारे में बात करेंगे। तो हम लोग देखेंगे, इससे पहले हम लोगों ने क्या देखा था, आस्थापन द्रव्य। आस्थापन द्रव्य में देखा था कि जो दसमूल होते हैं, तो यहाँ पर बात कर रहे हैं आस्थापन द्रव्य। आस्थापन द्रव्य अर्थात जो ये दस जो द्रव्य है इसको हम लोग दसमूल बोलते हैं, जिसमें उनके रूट या मूल प्रयोग होते हैं। अगर इन्हीं द्रव्यों का अर्थात जो अनुवासन द्रव्य हैं, बस्ती के द्रव्य हैं, वो यही है, ठीक है, बशर्ते कि इसमें एक चीज़ क्या मिलाना है, इसमें स्नेह की मात्रा मिलाना है, क्योंकि इससे पहले हम लोग ने एक्सप्लेन किया था कि अनुवासन बस्ती में स्नेह का प्रयोग होता है, तो यहाँ पर स्नेह मस्ट होगा। तो यहाँ पर क्या अंतर है दोनों में, तो आस्थापन द्रव्य में अगर हम ऐड क्या कर दे, स्नेह, स्नेह में कुछ भी हो सकता है, घृत, तैल, वसा, मज्जा। तो स्नेह में ये चीज़ें अगर हम ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये पूरा क्या हो जाएगा, अनुवासन बस्ती के द्रव्य हो जाएंगे। तो अनुवासन बस्ती में आस्थापन के द्रव्य प्लस स्नेह का प्रयोग करते हैं। और इंडिकेशन क्या होता है, अगर प्रयोग की बात करें, इनका प्रयोग कहाँ होता है, तो वात, वातजन्य रोगों में होता है। वातजन्य, वातजन्य जो रोग होते हैं उनमें प्रयोग करते हैं। वातजन्य रोगों में हम क्या करते हैं कि अनुवासन बस्ती का प्रयोग करते हैं। तो अनुवासन बस्ती को हम लोगों ने देखा भी था, इसके अदर नाम क्या है, अनुवासन बस्ती को हम लोगों ने स्नेह बस्ती बोला था, स्नेह बस्ती बोला था। साथ ही साथ देखा था हम लोगों ने, इसको हम लोग वृंहण बस्ती बोलते हैं, वृंहण बस्ती, वृंहण बस्ती। क्यों? जैसे कहते हैं ना, जो व्यक्ति स्नेह का ज़्यादा मात्रा में घृत, तैल, वसा, मज्जा का सेवन करेगा तो क्या हो जाएगा, वृंहण मतलब मोटा, हृष्ट पुष्ट, हृष्ट पुष्ट, अर्थात मोटा तगड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग ये बात किए हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।